बाइपास जिरो माइल के समीब सड़क दुरगटना से आए दन गोता रहता है मौत का थांडव सुद्ध लेने वाला कोई नहीं भागलपुर में सड़क दुरगटना थमने का नाम नहीं ले रहा है लगतार तेज रफटा ट्रक और एक आईवस दुरगटना हो रही है ताजम आमलास जिले के उद्ध्योगिक ठाना प्रक्षेत्र जिरो माइल के समीब बाइपास पार साड़े-दस बज़े भायानक सड़क दुरगटना होई दरस साल एक तेज रफटा ट्रक ने दूसरी ओर से आ रहे बाइक को टक्कर मार कार 20 मीटर तक घसीट दिया इस घटना में और द्योगिक प्रक्षेत्र थाना के गोपालपुर निवासी आदेश राज और फिललालू वे विश्रजीत गंभी रूप से घायल हो गए दो पूरा उलोक का प्रूर पे चड़ा हुआ पूरा इधर एक तरफ इंजाड हो गया तर और उसका दूसरा का भी पहर पचाड़ गया हाँ पूरा एदम प्रिटिकल सिजुएशन में अभी जाश्ट फोरत पहले कि इतना हुआ दस पचास वान सारे दास बजे कास पास में जारी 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 क्षड़ करे बिर दोन से जो है और जो हैंी क्षड़ करें दोन से, करें दोंसे खर्णा है झाल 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 गणतंत्र दिवस सम्हारों में इस बार कमी जवन परेड में लेंगे हिस्सा, बच्चे इस बार गणतंत्र दिवस के परेड में नहीं ले सकेंगे हिस्सा कोरोना का साया इस बार भी गणतंत्र दिवस पर पढ़ने जा रहा है कोरोना की वज़े से पहले भी काई सम्हारों फीके पड़ चुके हैं इस बार गड़तंत्र दिवस सम्हारों पर भी इसका असर पड़ेगा प्रिशासन का दावा है कि सम्हारों पर अनुसाद मरेगा लेकर इस बार कल्च्रल इवन नहीं होंगे